Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys आज मैं बात करने वाला हूँ Mahogany color के बारे में, जो हमारी अच्छी विजिबल और अच्छी सेट जो आती है हमारी 6.5, 7.5, 8.5 आती है। और हम तीन नंबर के बाल पे, चार नंबर के बाल पे, पाँच नंबर के बाल पे अगर ये कलर करना चाहे तो कैसे करेंगे, कैसे अचीव करेंगे, वो इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना and don't forget to press the bell icon. Guys मान लीजिए क्लाइंट का बाल फाइव नंबर है, आपको 7.5 का कलर चाहिए, यानी कि Mahogany Blonde का, तो आप क्या करेंगे गाइस, फाइव नंबर के हेयर है, आप क्या करेंगे 7.5 का कलर लेंगे और 20 वॉल्यूम में भी आप यूज़ करेंगे तो आपका एक शेड आ जाएगा, क्योंकि 20 वॉल्यूम दो लिफ्ट आपको दे देता है। फाइव से सेवन पे जाओगे तो इधर लेवल भी दो ही लिफ्ट हो रहे हैं, आपको ईजी आसानी से मिल जाता है। अगर बात करते गाइस हम फोर नंबर के हेयर पे आपको Mahogany color चाहिए तो आपको ये कलर कैसे मिलता है, आप बोलेंगे कि आप थर्टी वॉल्यूम यूज़ करेंगे। ओके गाइस, अगर बात करते हैं हम तीन नंबर के बाल पे हम सेवन पर जाना चाहते हैं, तीन नंबर के बाल से हम सेवन पर जाना चाहते हैं और बाल हमारा हैगा गाइस बहुत ज़्यादा थिक हेयर है, तो आप क्या करेंगे, अगर तीन नंबर के बाल पे फोर्टी वॉल्यूम में भी आप 7.5 लगाते हैं Hair Color, तो गाइस आपको ये फोर, तो आपको ये तीन लेवल लिफ्ट देगा। फोर्टी वॉल्यूम हमेशा एक लेवल कम लिफ्ट देता है तीन नंबर के बालों पर, यानी कि आपको ये 6.5 की शेड देगा। 6.5 की शेड आपको देगा। वो क्लाइंट का जो डिजायर रिजल्ट था वो था आपका सिक्स सेवन पॉइंट फाइव। तो गाइस एक लेवल आपको डाउन देगा और डार्क देगा। अब आप कहेंगे गाइस तीन नंबर के बाल पे तो हम करें तो करें कैसे। देखिए गाइस इसके दो तरीके हैं। पहला तो आपको क्या करना पड़ेगा, Prilightening, Prilightening एंड या तो आप इसको कलर को कर सकते हैं डायरेक्ट। ठीक है गाइस, अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं तो वो इस कलर से बिल्कुल भी नहीं आने वाला है रिजल्ट। अगर आप करोगे तो आपको 6.5 की ही शेड देगा। गाइस आपको मैं पहले बताता हूँ डायरेक्ट वाला तरीका। डायरेक्ट तरीका क्या है गाइस, आपको क्या करना है, Majilift Loreal की ही एक फैमिली है, इसमें आता है 12.5 का Majilift कलर आता है, जो आपका मोगनी की ही शेड देता है, बिल्कुल ही ज़्यादा वेरी लाइट ब्लॉन्ड के में आता है मोगनी। ये डायरेक्ट लिफ्टिंग कलर होते हैं गाइस। ये क्या होता है, आप अगर बालों में प्री लाइटनिंग नहीं करना चाहते, आपको लेवल सेट दे देता है, साथ में रिफ्लेक्शन भी दे देता है और लेवल भी लिफ्ट कर देता है। तो आपको क्या करना है, 12.5 का कलर ट्यूब लेना है और आपको क्या करना है, 40 वॉल्यूम में मिक्स कर लेना है। 40 वॉल्यूम में इसको मिक्स कर लेना है और आपको 12.5 यानी कि आपने 60 ग्राम अगर ट्यूब ली है तो आपको 120 एम एल ऑक्सीडेंट लेना पड़ेगा, यानी कि डेवलपर वन इंच टू टू की इसकी रेशियो होती है। आपको टाइट कलर ये आ जाएगा 7.5 का। आपको क्या करना है, बालों को 40 से 50 मिनट्स लगा के रखना है बालों में, और आपको 40 मिनट्स में ही चेक कर लेना है। आपको ना बाल एकदम ब्राउन ब्राउन और मोगनी टोन आपको टच दिखेगी। मोगनी की टच आपको क्या दिखती है, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये मोगनी की टच होती है। इसमें रेडिश रेडिश सा दिखता है, थोड़ा थोड़ा ब्राउन भी दिखता है और कॉपर भी दिखता है। और मैं आपको पहले बता दूं, ये Mahogany color किस दो कलरों से मिलकर बना है। ऐसा कि आपको किसी ने नहीं बताया होगा अभी तक कि यूट्यूब पे वीडियो में कि Mahogany color कैसे मिल, दो कलर मिलके बना है, किसी ने नहीं बताया होगा। Mahogany color जो होता है गाइस हमारा, वो कलर बनता है हमारा पॉइंट टू और पॉइंट फोर से मिलकर बनता है, यानी कि हमारा पॉइंट टू हो गया हमारा वॉयलेट हो गया, ठीक है गाइस, और पॉइंट फोर हो गया हमारा ऑरेंज। ये दो कलर मिक्स होके जो कलर हमारे को गाइस मिलता है वो मिलता है हमारे को महोगनी का। तो गाइस मैं आपको बता दूं, जैसे कि आपको ये टाइमिंग रखनी थी, आपको आपको डायरेक्ट मिल जाएगा, तो आप Majilift से डायरेक्ट कर सकते हैं महोगनी का कलर। अगर आपके बालों को Prilightening करने पड़ जाती है, अब गाइस कई कई हमें ऐसी सिचुएशन मिलती है कि हमें बालों को Prilightening करना पड़ जाता है। तो अगर आप बालों को Prilightening करके करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको मैं ये बता देता हूँ कि अगर आप बालों की Prilightening सेवन या एट लेवल तक करते हैं, येलो तक, येलो या येलो ऑरेंज तक, तो आप 7.5 का कलर यूज़ करते हैं तो आपको महोगनी का रिजल्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा। इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए आपका जो अंडर कोट है, आपका जो अंडर कोट है वो है आपका येलो, ठीक है गाइस, वो हो गया येलो, और 7.5 आप इस पर डिपॉजिट करेंगे। पॉइंट फाइव क्या हो गया हमारा, मैं जैसे कि आपको बताया रेड, ऑरेंज और थोड़ा थोड़ा चोको जैसा दिखता है आपको ये। तो मैं आपको बताता हूँ, अगर आप ये ज़्यादा रेड रेड का ही फैमिली का कलर होता है, रेड इसमें होता है, और रेड और येलो आपस में जब मिलते हैं, जब ये Mahogany color आपके येलो अंडर कोट से मिक्स होता है तो ये हमारे को एक दूसरा कलर क्रिएट करके देता है, जो कि हमारा ऑरेंज बहुत ज़्यादा ब्रासी दिखता है। ब्रासी मतलब बहुत ज़्यादा येलो येलो कॉपर कॉपर टोन देता है। जैसे कि आपको 7.4 भी नहीं, सेवन पॉइंट डबल फोर या फिर सेवन पॉइंट फोर जीरो इस तरह का कलर ये बन जाता है। तो Prilightening पे करे तो करे कैसे गाइस, इसका क्या हल है कि आप ये Prilightening पर हेयर पे कलर कर सकते हैं। प्री लाइटनिंग के आपको कहाँ ज़रूरत पड़ जाएगी, जैसे कि मान लीजिए क्लाइंट के बालों पे कोई दूसरा कलर हो रखा है, आपको उस कलर को कट करने के लिए प्री लाइट्स करनी पड़ रही है, देन आपको ये कलर चढ़ाना है। तो आपको मैं बता दूं गाइस, आपको जो Mahogany color है वो कॉपर पे ज़्यादा अच्छा चढ़ता है, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया है ऑरेंज और वॉयलेट मिलके मोहगनी बनता है, यानी मोहगनी में कॉपर का टोन हैगी, ये कॉपर कलर थोड़ा सा हैगा। तो आप कोशिश करिएगा गाइस Prilightning ज़्यादा लेवल लिफ्ट पर ना जाए, यानी कि छः तक रखे या छः से नीचे रखे, आप छः या छः से नीचे रखें। ऑरेंज तक आप अगर आप Prilightning कर लेते हैं तो ठीक रहेगा, या छः से नीचे Prilightning करें, देन आपको 7.5 का जो कलर है वो डिपॉजिट करना है 10 वॉल्यूम में या फिर 20 वॉल्यूम में, ठीक है गाइस। तब आपको जो मिलेगा कलर वो आपको मिलेगा 7.5 का कलर। कभी भी आप ये मत सोचिएगा कि 3 नंबर के बाल पे मैं 40 वॉल्यूम से 7.5 कर दूंगा तो आपको एग्जैक्ट कलर मिल जाएगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा। आपको जो कलर मिलने वाला है, जैसे कि मैंने आपको बताया, वो कलर मिलेगा आपको 7.5 का। तो गाइस ये मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए। अगर आपको Prilightning नहीं करी तो डायरेक्ट कलर कैसे मिल सकता है, अगर आपकी कोई सिचुएशन ऐसी आ गई कि आपको प्री लाइट्स करके ही करना पड़ेगा तो वो आपको कैसे करना है ये भी मैंने आपको बता दिया। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and don't forget to press the bell icon.